मोटे काले लंबे बालों की हर किसी की चाह होती है। हर कोई चाहता है कि उसके बाल बहुत ज़्यादा लंबा हो, काला हो, घना हो। जब वो जूड़ा करे तो ऐसा लगे कि कपड़े की गठरी हो, चुटिया करे तो ऐसा लगे जैसे कोई नागिन लटकी हुई हो। तो इस तरह से अगर आप भी इन सारे चुटियों को, जूड़े को आ, या फिर बालों की लेंथ की अगर कल्पना करते हो तो आज की रेमेडी बहुत ज़्यादा खास होने वाली है आपके लिए। तो hi friends, welcome back to my channel. तो फ्रेंड्स कैसे हो सब? I hope आप सब बहुत अच्छे होंगे। तो चलिए आज की रेमेडी हम बिना देर किए शुरू करते हैं। आज हम एक ऐसी तेल रेडी करेंगे चाय पत्ती से, जिसे आप लगा करके अपने बालों को काफ़ी अच्छा लेंथ बना सकते हो, काफ़ी अच्छा ग्रोथ ला सकते हो। तो फ्रेंड्स चाय पत्ती जो होता है ना, ये हम चाय पीने में यूज़ करते हैं, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि ये एक ब्यूटी प्रोडक्ट है। यह आप हमारे स्किन के साथ साथ बालों का बहुत ज़्यादा ख्याल रखता है। इसके यूज़ से हम स्किन के लिए ही नहीं, अपने बालों के लिए भी बहुत अच्छी बेनिफिशियल यूज़ कर सकते हैं, बेनिफिशियल बना सकते हैं। तो इसे हमें कैसे बनाना है, इसे बनी प्रोडक्ट बालों की घना करता है, बालों का टूटना झड़ना सब बंद कर देता है। चाय पत्ती हमारे बेजान बालों में जान डालता है और बहुत सारी जैसे कि अच्छी इसमें क्वालिटी होती है जो हमारी अच्छी शाइनिंग भी लाती है बालों में। चाय पत्ती में कैफीन होता है जो हमारे बालों के स्केल के इन्फेक्शन को दूर करती है। दूसरा इंग्रेडिएंट्स फ्रेंड्स आप देख सकते हो कॉफ़ी। कॉफ़ी भी हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा होता है, इसमें भी कैफीन होता है जो बालों को काला करने में बहुत ज़्यादा हेल्प करता है। तो अब चाय पत्ती लेंगे और कॉफ़ी पाउडर लेंगे। तो इस तरह से अब हम क्या करेंगे, दोनों चीज़ों को एक मिक्सर जार में एक एक चम्मच डाल करके अच्छे से इसे हम बारीक सा पीस लेंगे। खुजली हो, इन्फेक्शन हो, सब चीज़ ये ठीक करती है चाय पत्ती। चाय पत्ती का पानी जो होता है, ये चाय पत्ती की समझ लीजिए, इसमें एंटी इन्फ्लेमेटरी प्रॉपर्टीज़ होती है, एंटीबैक्टीरियल गुण होते हैं, जिसके यूज़ से हमारे बालों को अच्छा रिजल्ट मिलता है। तो चाय पत्ती और कॉफ़ी दोनों ही हमारे बालों के लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिशियल होता है। दोनों ही हमारे बालों को काफ़ी काला भी करता है, लंबा भी करता है, घना भी करता है, बालों को झड़ने टूटने से भी रोक रोकता है। इस तरह से दोनों चीज़ों को हम क्या करेंगे कि एक एक चम्मच ले करके एक मिक्सर जार में अच्छी तरह से इसे पीस लेंगे या फिर किसी चीज़ पे हम इसे पीस लेंगे। इस तरह से पीसने के बाद इसे एक एक चम्मच लगभग इसे लेना है, तो दो चम्मच हम इसे लगभग इस मिश्रण को हमने पीस कर डाल रख लिया था एक डब्बे में। चूँकि बरसात का टाइम था इसलिए ये जम चुका है, इससे कोई दिक्कत नहीं है। तो इसे हम क्या करेंगे, दो चम्मच लगभग हम लेंगे, दो से ढाई चम्मच आप ले लो। तो दोनों चीज़ों को हमने अच्छी तरह से इसे पीस लिया था, इसे और चीज़ों में मैं यूज़ कर लूँगी। तो दो से तीन चम्मच लगभग हमने ले लिया है। आप भी इतना कोशिश करें कि इतना ही आप ले लें, क्योंकि ये दोनों चीज़ें बड़ी ही पावरफुल होती है हमारे बालों की काला करने में। बाल बहुत ज़्यादा काला भी होती है, लंबे भी होते हैं, घने भी होते हैं। इस तरह से देख सकते हो कि हमने पाउडर फॉर्म में रेडी कर लिया था और इसे हमने रख लिया था। तो बरसात की वजह से थोड़ा सा ये जम चुका है, तो इसे हमने अच्छे से भर भर के रखा था इसलिए जम गया। चम्मच की हेल्प से इसे हम अच्छी तरह से फोड़ लेंगे, जैसे कि हटा लेंगे, चम्मच से निकाल लेंगे, इसे ठीक कर लेंगे। और उसके बाद से फ्रेंड्स अब हम अगला जो इंग्रेडिएंट्स लेंगे या फिर आगे का जो प्रोसेस लेंगे वो हम करेंगे। बहुत ही अच्छी तेल आज की बन करके रेडी होने वाले, जिसे लगा करके अपने बालों में काफ़ी अच्छा ग्रोथ ला सकते हो। इस तरह से एक खाली पैन गर्म करेंगे और उसमें पानी का बिल्कुल भी अंश नहीं रखेंगे, चूँकि पानी होगा तो तेल बहुत ज़्यादा उड़ेगा। और अगला जो इंग्रेडिएंट्स हम लेंगे वो है नारियल का तेल। तो इस तरह से पैन में हम तेल डालेंगे, लैंप को हम कर देंगे कम, चूँकि लैंप मेरा तेज़ था इसलिए मैं भूल थोड़ा सा भूल गई थी, तो लैंप को हम कम कर लेंगे और फिर उसके बाद से नारियल को तेल रखेंगे। नारियल तेल हम उतना ही रखेंगे जितना कि हम एक से दो बार यूज़ करेंगे, बहुत ज़्यादा रखने की ज़रूरत नहीं है। अगर आप चाहें तो स्टोर करके रख सकती हैं, लेकिन तरोताज़ा इसे बनाना सही होगा। इस तरह से थोड़ा सा तेल गर्म होने के बाद दो चम्मच, दो से तीन चम्मच जो हमने लिया था उसे इसमें डाल देंगे। चूँकि आप देख सकते हो कि आ, मैंने जो भी बाउल में लिया था वो इसमें डाल करके चम्मच के हेल्प से अच्छी तरह से चलाएंगे और पकाएंगे। इसे बहुत देर बिल्कुल भी नहीं पकाएंगे क्योंकि इसकी जो खासियत है वो जल जाएगी, इसलिए हमें बहुत ज़्यादा देर नहीं पकाना, बस हो गया। ये इसे 10 से 15 सेकंड तक पकाना है और लैंप को कर देना है बंद। चूँकि ये बहुत ही अच्छी तरह से पक चुकी है, ज़्यादा देर इसे हमें बिल्कुल भी नहीं पकाना है। तो ये इसे पकने के बाद अब इसे हमें क्या करना है कि इस मिश्रण को हमें ठंडा कर लेना है। चूँकि कॉफ़ी और चाय पत्ती दोनों चीज़ें बड़ी ही अच्छी तरह से हमारे जो तेल में आ चुकी है, मिक्स हो चुकी है, मेल्ट हो चुकी है, तो ये पक चुकी है। तो इस तरह से अब हमें क्या करना है कि इस मिश्रण को हमें कर लेना है ठंडा। और ठंडा करने के बाद फ्रेंड्स अगर आप चाहते हो कि जैसे कि इस तेल को स्टोर करना चाहते हो तो किसी छन्नी में छान लेना, या फिर अगर आप चाहते हो कि थोड़ा सा मगर ऐसे ही हम तेल को जैसे कि अपने बालों में लगाएं तो आप डायरेक्टली भी लगा सकते हो, लेकिन इसे हम छान लेंगे। छान देंगे तो थोड़ी सी जो अंदर की जो खुरचन है वो निकल जाएगी और हमारी जो तेल तेल है वो आ जाएगी। इस तरह से अब हमें क्या करना है कि एक बाउल लेना है और एक लेना है हमें छन्नी, और इसमें अपने तेल को ट्रांसफ़र कर लेना है, छान लेना है। तो इस तरह से आप देख सकते हो कि जब मैं इसे छान रही हूँ बहुत ही काला इसकी कंसिस्टेंसी दिख रही है, बहुत अच्छी दिख रही है, ये काला हो चुका है। और इस तरह से इस तेल को लगाने से आपके बाल बहुत ज़्यादा काले हो जाएंगे, लंबे भी होंगे, घने भी होंगे। बालों की लंबाई बढ़ाने के लिए आपको बहुत ज़रूरी है इस तेल को लगाना। तो ये तेल आप बहुत ही आसान तरीके से, बहुत ही कम मेथड से बना सकते हो। बड़े ही कम सामान में ये बनता है, बड़े कम इंग्रेडिएंट्स में बनकर के तैयार होता है और ये हमारे किचन में ही मिल जाता है। इस तरह से इस तेल की बहुत बड़ी खासियत है। अगर आप भी चाहें तो इस तेल को आप यूज़ कर सकते हो, इस तरह से बना सकते हो। तो काफ़ी आसानी से हमने इस तेल को बना लिया है और आप भी इस तेल को बना सकते हो। और बनाने के बाद इसे यूज़ कैसे करना है, आप रात में इसे लगा करके सो जाना और सुबह में आप चाहो तो बाल को धो लेना, शैम्पू कर लेना। हफ्ते में दो से तीन बार इसे लगातार लगाना और एक महीने तक लगाने के बाद आपको रिज़ल्ट इतना अच्छा मिलेगा कि आप इसे बिल्कुल भी भूल नहीं पाओगे और इसकी आदी हो जाओगे। तो इस तेल को आप भी लगा सकते हो और अपने बालों को ग्रोथ बढ़ा सकते हो। तो फ्रेंड्स बहुत ही अच्छी रेमेडी है जिसे यूज़ कर करके अपने बालों को काफ़ी अच्छा लेंथ कर सकते हो, काफ़ी अच्छा जैसे कि आप इसे ग्रोथ कर सकते हो। तो इस तरह से फ्रेंड्स आपको हफ्ते में दो से तीन बार इस तेल को रात में सोने के टाइम लगा लेना है। बाल को अच्छी तरह से अलग-अलग करके लगा लेना है और लगाने के बाद सो जाना है। कल होकर के इसे आपको बस क्या करना है कि बालों को धो लेना है ठंडे पानी से, आप सॉरी आप शैम्पू कर लेना। तो इस तरह से फ्रेंड्स शैम्पू करने के बाद आपको रिजल्ट मिलेगी बहुत ही अमेजिंग सी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो लाइक सब्सक्राइब जरूर करना, बेल आइकन घंटी को भी प्रेस कर लेना तो ताकि कोई भी मेरी वीडियो आए तो उसका नोटिफिकेशन।